स्टूडेंट्स, हमने थ्योरेटिकली देख लिया कि फाई कोरिलेशन कोफिशिएंट क्या है और क्रैमर वी कोरिलेशन कोफिशिएंट क्या है। अब हम एक एक्सरसाइज कर लेते हैं इसके लिए एस पी एस एस में कि ये हम कैसे कंप्यूट करते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पर मेरे पास एक डाटा सेट ओपन है। अब इसमें मैं डिस्क्रिप्टिव स्टेटिस्टिक्स से मैं क्रॉस टैब पे जाऊँगा और यहाँ पे मैंने जेंडर और इसके साथ जो है रजिस्टर्ड वोट क्या वेरिएबल लिया है और स्टेटिस्टिक्स में मैं काई स्क्वायर और फाई एंड क्रैमर वी को चेक इन करूँगा और कंटिन्यू करने के बाद इसको ओके करूँगा। तो डेटा हंड्रेड परसेंट है केस प्रोसेसिंग समरी में और यहाँ पे हमारे पास जेंडर की जो है रजिस्टर्ड वोट के साथ क्रॉस टेबुलेशन है, ये कंटीजेंसी टेबल कहलाता है। तो फीमेल ऐसी हैं जिनमें से वन सेवेंटी एट जो है जिनका वोट रजिस्टर्ड नहीं है और टू एटी फोर का वोट रजिस्टर्ड है। और मेल में जो है टू हंड्रेड नाइन जो है ऐसे हैं जिनका वोट रजिस्टर्ड नहीं है और फाइव सेवेंटी फोर का वोट रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो हमें नज़र आता है कि नॉट रजिस्टर्ड में कोई इतना ख़ास फ़र्क नहीं है मेल और फीमेल में, मगर रजिस्टर्ड में यहाँ पे एक सिग्निफिकेंट डिफरेंस है। ये फिफ्टी परसेंट के करीब है आलमोस्ट के जो है फ़ीमेल से फिफ्टी परसेंट ज़्यादा, ये तकरीबन हंड्रेड परसेंट ज़्यादा हैं जो मेल रिस्पोंडेंट जिन्होंने वोट रजिस्टर्ड किया हुआ है। काई स्क्वायर का टेस्ट हमें ये बताता है कि ये जेंडर और रजिस्टर्ड वोट के दरमियान एक रिलेशनशिप एग्जिस्ट करता है। वैल्यू नाइन पॉइंट ज़ीरो वन है और ज़ीरो सेल है जो कि जिसकी वैल्यू काउंट जो है एक्सपेक्टेड का लेस देन फाइव है। मिनिमम एक्सपेक्टेड काउंट हमारे पास वन फोर्टी थ्री है और ये computed only for a two by two table है। तो फिर हम इसकी कौन सी वैल्यू लेंगे, फाइव, और फाइव की हमारे पास कोफिशिएंट की वैल्यू है पॉइंट वन टू फोर और ये स्टेटिस्टिकली सिग्निफिकेंट है क्योंकि यहाँ पर पी, ये जो पी वैल्यू है वो लेस देन पॉइंट ज़ीरो फाइव है। तो ये रिलेशनशिप तो एग्जिस्ट करता है मगर इसकी स्ट्रेंथ जो है वो एक वीक स्ट्रेंथ है, वीक रिलेशनशिप है। और ये यहाँ पर आपको बता भी रहा है कि not assuming the null hypothesis, यानी the relationship does exist between the variables. अब हम इसके बाद क्रैमर वी के लिए, क्योंकि क्रैमर वी जो है वो टू बाय थ्री वेरिएबल्स के लिए होता है, तो हम फिर जाएंगे डिस्क्रिप्टिव क्रॉस टैब और यहाँ पर रजिस्टर्ड वोट की बजाय हम एजुकेशनल लेवल ले लेते हैं।
या हम इसमें डिसिप्लिन ले लेते हैं कि जेंडर और डिसिप्लिन का कोई रिलेशनशिप है ऑफ द स्टूडेंट्स। स्टेटिस्टिक्स में वही हम काई स्क्वायर और फाई लेंगे, कंटिन्यू करेंगे और ओके करेंगे। यहाँ पे भी हंड्रेड परसेंट डाटा है और अगर हम इसके डिस्क्रिप्टिव कंटीजेंसी टेबल में देखें तो फीमेल स्टूडेंट में से 212 हैं जो कि सोशल साइंसेज में इनरोल हैं, मैनेजमेंट साइंसेज में 228 है और इंजीनियरिंग में 22 हैं। मेल की बात करें तो वो यहाँ पे 237 है, मैनेजमेंट साइंसेज में 372 है और इंजीनियरिंग में 174 है। यानी सोशल साइंस हो, मैनेजमेंट स्टडीज़ हो या इंजीनियरिंग हो, मेल की इनरोलमेंट ज़्यादा है। अब ये काई स्क्वायर की टेस्ट की वैल्यू 76 है। यहाँ पे ज़ीरो सेल है जिसका एक्सपेक्टेड काउंट जो है लेस देन फाइव है, मिनिमम एक्सपेक्टेड काउंट 72 है। यानी हम ये कह सकते हैं कि gender has a kind of association with the discipline of the university students, और उनकी जेंडर और उनके डिसिप्लिन के दरमियान एक एसोसिएशन एग्जिस्ट करती है। अब उसकी स्ट्रेंथ क्या है, तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, क्योंकि ये टू बाई थ्री का टेबल है तो टू बाई थ्री के टेबल के लिए हम देखते हैं कि हम क्रैमर वी लेंगे तो इसकी वैल्यू पॉइंट टू फोर सेवन है और ये कोई वैल्यू पॉइंट ज़ीरो फाइव से कम है और ये एक मॉडरेट सा रिलेशनशिप है क्योंकि इसकी वैल्यू पॉइंट टू ज़ीरो से ज़्यादा है। तो हम ये कह सकते हैं कि there is a moderate relationship between gender and the discipline in which they are studying. तो इसके दरमियान एक एसोसिएशन एग्जिस्ट करती है।